नमस्कार, Udaipur News के इस बुलेटिन में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं कृतिका चौबीसा। खबरों को विस्तार से जानेंगे। फिलहाल एक नजर अब तक की तमाम बड़ी खबरों पर। पंडित दीनदयाल को याद करने के लिए पहली बार सैकड़ों कार्यकर्ता पहुंचे प्रतिमा स्थल। पिछली जयंती पर 20 लोग नहीं थे मौजूद। निगम चुनाव आते ही याद आ गए स्वर्गीय उपाध्याय। भरतपुर में बदमाशों और Udaipur पुलिस में हुई मुठभेड़। दो स्थानों पर हुई आमने सामने फायरिंग। दो बदमाश हुए फरार, एक को दबोचने में सफल हुए हनुमंत सिंह। गुस्साए परिजनों ने पुलिस कस्टडी में हत्यारे पर हमला करने की की कोशिश। प्रतापगढ़ के एक खेत में मिला था शव। और एक नर्स के भरोसे महीनों से चल रही प्राथमिक चिकित्सा इकाई। दर्जनों ग्रामीण रोजाना आते हैं और मायूस होकर जाते हैं। अब खबरें विस्तार से। सबसे पहले बात करते हैं पंडित उपाध्याय को याद करने पहुंचे भाजपाइयों की। आगामी नवंबर माह में Udaipur नगर निगम के चुनाव होने जा रहे हैं। 70 ही वार्डों में वर्गवार वोटियां पड़ चुकी हैं और इसी हिसाब से जो उम्मीदवार हैं वह अपनी तरफ से तो खुलकर नहीं आ रहे हैं, लेकिन उनके चहेते इस बात को सोशल मीडिया पर जरूर डाल रहे हैं। यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन बुधवार को उस समय पूरी तरह से ऐसा माहौल देखा गया जैसे चुनाव सामने हो और हर कोई यही सोच रहा हो कि इस बार तो अपना टिकट पक्का है या इस बार भी अपने को ही टिकट मिलेगा। जी हाँ, बुधवार को पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती थी। वैसे जयंती हर वर्ष आती है, लेकिन कभी भी इस तरह का माहौल नहीं देखा गया जहां भाजपा से जुड़ा हर वर्ग का कार्यकर्ता मौजूद था। आपको बता दें कि इससे पहले भी कभी भी जयंती मनाई गई तो पदाधिकारियों सहित 2 दर्जन कार्यकर्ता भी मुश्किल से शामिल होते थे, लेकिन बुधवार को दीनदयाल पार्क में आए दर्जनों कार्यकर्ताओं को देखते ही साफ हो गया कि चुनाव नजदीक है और हर कोई इसी माध्यम से सुर्खियों में आना चाहता है कि चयनकर्ताओं की नजर उन पर पड़े और वह भाजपा से टिकट हासिल कर ले। पिछले दिनों Udaipur के प्रतापनगर थाना क्षेत्र में स्थित पंजाब नेशनल बैंक में हुई लूट मामले में आरोपियों को दबोचने गई पुलिस और आरोपियों में आपस में मुठभेड़ हुई, जिसमें दोनों ही तरफ हाईवे से लेकर अंदरूनी गांवों में भी फायरिंग हुई। मामला राजस्थान के भरतपुर जिले का बताया जा रहा है। मंगलवार देर रात Udaipur पुलिस की टीम आरोपियों तक तो पहुंच गई, लेकिन आरोपियों को भनक लग गई और वो मौके से गाड़ी लेकर भाग गए। आगे आगे बदमाशों की गाड़ी, पीछे पीछे पुलिस की गाड़ी उन्हें पकड़ने का तेजी से प्रयास कर रही थी। इस दौरान आरोपियों की ओर से फायर भी किए गए। तभी मौका देखकर हाईवे से आरोपियों ने अंदरूनी गांवों में अपनी गाड़ी मोड़ दी तो Udaipur पुलिस की गाड़ी भी उनके पीछे हो गई। वायरलेस की सूचना पर आगे वैसे भी नाकाबंदी थी। ऐसे में ताला चौकी के पास ही आरोपियों ने नाकाबंदी देख ली और उन्हें लगा कि वह आगे नहीं जा पाएंगे, तो उन्होंने कार से बाहर निकलकर फिर से फायरिंग शुरू कर दी। तभी Udaipur पुलिस ने भी जवाबी फायर किए। वारदात स्थल के आसपास खेतों में बाजरे की बड़ी बड़ी फसल होने का फायदा आरोपियों ने उठा लिया और वह फरार हो गए। कार में सवार 3 आरोपी बताए जा रहे थे, जिनमें से एक आरोपी को पुलिस ने वहीं पर दबोच लिया।
हालांकि इस खबर की पुष्टि कोई भी अधिकृत रूप से नहीं कर रहा है, लेकिन सूत्र बता रहे हैं कि हिरणमगरी के दबंग सीआई हनुमंत सिंह और उनकी टीम सूचना मिलने पर भरतपुर जिले में बदमाशों को पकड़ने गई थी और एक बदमाश को पकड़ने में सफल भी रही है। अभी इस बात की भी पुष्टि नहीं हुई है कि ये बदमाश बैंक लूट की वारदात वाला ही था। हिरणमगरी थाना इलाके के सेक्टर 4 में मंगलवार रात को असामाजिक तत्वों ने घर के बाहर खड़ी कार में आग लगा दी। कार मालिक ने हिरणमगरी थाने में रिपोर्ट दी कि आनंद विहार कॉलोनी में कुछ असामाजिक तत्व शराब पी रहे थे। इस पर उनको यहां से जाने के लिए कहा गया। इस बात पर वह युवक कार मालिक से उलझ गए और पत्थरबाजी करने लगे। जैसे तैसे कार मालिक तो वहां से निकल गया और अपने घर आ गया, लेकिन शराबी युवकों ने देर रात उसके घर के बाहर खड़ी गाड़ी में आग लगा दी। इस घटना के बाद कार पूरी तरह जलकर स्वाहा हो गई। कार मालिक विकास त्रिपाठी ने बताया कि कॉलोनी में आए दिन असामाजिक तत्वों का जमावड़ा रहता है और सभी यहीं बैठकर शराब का सेवन करते हैं, जिससे कॉलोनी में महिलाओं और बच्चों को आने जाने में बेहद परेशानी उठानी पड़ती है। पुलिस अभी इन असामाजिक तत्वों की तलाश में जुटी हुई है। Udaipur के मोहनलाल सुखाड़ा विश्वविद्यालय में उस समय हंगामा हो गया जब एनएसयूआई और एबीवीपी के कार्यकर्ता आमने सामने हो गए। दरअसल पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती पर पिछले 3 सालों से विश्वविद्यालय में एबीवीपी की ओर से रक्तदान शिविर का आयोजन किया जा रहा था। इसी कड़ी में बुधवार को रक्तदान शिविर होना था, लेकिन एनएसयूआई की ओर से इस रक्तदान शिविर का विरोध किया गया और इसी के चलते विश्वविद्यालय प्रशासन ने रक्तदान शिविर को निरस्त कर दिया। इधर जब एबीवीपी के कार्यकर्ता रक्तदान करने के लिए विश्वविद्यालय पहुंचे तो उनको पता चला कि रक्तदान शिविर को निरस्त कर दिया गया है। ऐसे में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ताओं ने पहले तो डीएसडब्ल्यू से मुलाकात कर पूरे मामले के बारे में बताया, लेकिन जब उन्हें डीएसडब्ल्यू की ओर से यह जवाब मिला कि यह आदेश विश्वविद्यालय की ओर से आया है, इसलिए वह कुछ नहीं कर सकते। एक समय एबीवीपी और एनएसयूआई के कार्यकर्ता आमने सामने हो गए, लेकिन प्रतापनगर थाना पुलिस को सूचना मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंच गई और मामले को शांत करवाने के लिए दोनों पक्षों से समझाइश की और मामला शांत करवाया। हालांकि इसके बाद रक्तदान शिविर का आयोजन तो हुआ, लेकिन वह शिविर विश्वविद्यालय की ओर से नहीं बल्कि एबीवीपी की ओर से किया गया। प्रदेश सरकार ने ग्रामीणों को मुफ्त इलाज मिल सके इसके लिए गांवों में सामुदायिक और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र खोले हैं, लेकिन चिकित्सकों के न होने से मरीजों को इसका लाभ नहीं मिल पा रहा है। ग्रामीण क्षेत्र हो या शहरी क्षेत्र में जमीनी हकीकत कुछ और बयां कर रही है। जानकारी के अनुसार शहर के माचला मगरा इलाके में स्थित प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में एक स्टाफ नर्स, एक सफाई कर्मी, एक फार्मासिस्ट की नियुक्ति है, लेकिन वर्तमान में यहां प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र स्टाफ नर्स के भरोसे ही चल रहा है।
ग्रामीणों ने बताया कि पहले प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में एक नर्स थी, लेकिन उन्हें एक अन्य सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र का प्रभार दे दिया गया, जिसके बाद डॉक्टर की नियुक्ति तो की गई, लेकिन प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में नहीं आते हैं। नर्स का कहना है कि डॉक्टर छुट्टी पर हैं। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में मरीजों की संख्या दिन ब दिन बढ़ रही है, लेकिन डॉक्टर नहीं होने की वजह से मरीजों को उपचार की सुविधा नहीं मिल पा रही है। स्टाफ नर्स मरीजों का थोड़ा बहुत उपचार कराकर लौटा दिया जाता है। स्टाफ की कमी से जूझ रहे प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में मरीजों को परेशान होना पड़ रहा है। ग्रामीणों ने बताया कि कई बार शासन प्रशासन से मांग की गई, लेकिन कई सालों से चिकित्सक विहीन चल रहा यह प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र स्टाफ की कमी को पूरा करने के लिए कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है। इसके अलावा यहाँ नियमित सफाई नहीं होती है। स्वास्थ्य केंद्र परिसर में गंदगी का अंबार लगा रहता है। प्राथमिक स्वास्थ्य के आसपास कचरे का ढेर लगा रहता है। स्टाफ नर्स मरीजों का थोड़ा बहुत उपचार करा के लौटा देती है। वहीं सरकार द्वारा कड़े नियम लागू किए गए हैं कि अगर डॉक्टर साहब मौके पर नहीं हैं या छुट्टी मना रहे हैं और आम आदमी अगर इस वजह से परेशान होता है तो प्रशासन द्वारा इस पर ठोस कार्रवाई करने के आदेश भी पारित किए जा चुके हैं। लेकिन यहाँ पर बात की जाए अगर चिकित्सकों की तो इनके कान पर जूं तक नहीं रेंग रही है और एक कहावत यहाँ पर सिद्ध होती नजर आ रही है कि अपना काम बनता तो खड्डे में जाए जनता। चलिए आपको भी दिखाते हैं कि आखिर पूरा मामला क्या है और मरीज और तीमारदार किस तरह से यहाँ पर परेशान हो रहे हैं।
आज डॉक्टर नहीं है यहाँ पे, तो आपको परेशानी हो रही है?
मैं शरीफ हूँ।
हो रही है परेशानी? अगर ये कह रहे हैं जगदीश चौक जाओ, आप जाओगे?
मैं तो करे जाऊँ मैं
कैसे जाओगे? जा सकते हो?
तो छोरो हो जब
गलत है ना ये। डॉक्टर को यहाँ पे रहना चाहिए ना।
वो मलेरिया की जांच करानी थी मेरे।
हाँ, आप जांच करानी थी, अब आप जाओगे, अगर आपको कुछ हो जाए तो फिर क्या करोगे? कौन जिम्मेदार होगा?
जिम्मेदार ऊपर वालों को।
ऊपर वाला होगा कि डॉक्टर होगा? स्टाफ तक को प्रॉब्लम हो रही है, रजिस्टर वो अपने अलमारी में रख के चले गए। मतलब ये राम भरोसे चल रहा है हॉस्पिटल, सरकारी अस्पताल, लोगों को परेशानी हो रही है। कितने जने परेशान हो रहे हैं आपके हॉस्पिटल आके। और कलेक्टर के निर्देश है कि आपके यहाँ पे हॉस्पिटल में अगर कोई छुट्टी पे डॉक्टर जाता है तो दूसरे को लगाना चाहिए। और 5 दिन से परेशान हो रहे हैं, पब्लिक परेशान हो रही है। किसी अभी एक जना यहाँ पे गश्त आके गिर गया तो, और ये यूँ कह रहे हैं कि धान मंडी जाओ, उधर जाओ, तो ये गलत है। हम कलेक्टर को इसकी शिकायत करेंगे। और स्टाफ खुद कह रहा है कि 5 दिन से नहीं है, 5 दिन तो बहुत ही मतलब लापरवाही की हद है।
स्टाफ को भी प्रॉब्लम हो रही है।
CMHO को इस पर ध्यान देना चाहिए और तुरंत प्रभाव से डॉक्टर को और जो भी पाबंद करना है या डॉक्टर को तो तुरंत प्रभाव से हटाना चाहिए। 5 दिन की छुट्टी ऐसे कैसे लेके चले गया? और उसकी हमें भी पता पड़े कि लीव एप्लीकेशन है भी कि नहीं है, छुट्टी की सूचना इनको भी नहीं है। यूँ बोल रहे हैं, मेरे को तो नहीं लगता छुट्टी की एप्लीकेशन है। अब राम भरोसे अपनी मन मर्जी से काम चल रहा है डॉक्टर का और जनता परेशान हो रही है।
11 मासला मंगरा में मेन रोड पे जो सरकारी हॉस्पिटल में 3 दिन पहले भी यहाँ पर आके गया हो, जहाँ पे डॉक्टर वगैरह ये जो स्टाफ बोल रहा है जैसा कि शादी में गया हुआ है, और अभी 5 दिन से वो डॉक्टर रेगुलर नहीं है।
डॉक्टर शालिनी सर 5 दिन।
मैं रोज आ रहा हूँ मैं तो अभी ये लोग भी आए, अभी वो लोग बोलते कि आप कहीं दूसरे हॉस्पिटल चले जाओ। अब यहाँ से अगर ऐसी हालत हमारी बीमार है तो हम दूसरे हॉस्पिटल कहाँ से जाएंगे? और कलेक्टर का निर्देश है कि डॉक्टर नहीं होगा तो आप शिकायत कर सकते हो। और स्टार्टिंग में क्या हुआ कि यहाँ पे स्टाफ वगैरह भी एक यहाँ पर नहीं, आप चले जाओ, आपको मुंह पे बोल रहा हूँ मैं, डॉक्टर नहीं है, क्या करना है। अब ऐसे वो कुछ।
शहर के बड़गांव स्थित एसडीएम कोर्ट में पूर्ण रूप से इंफ्रास्ट्रक्चर लगाने की मांग को लेकर शहर के अधिवक्ता जिला कलेक्टर के पास ज्ञापन देने पहुंचे। इनकी मांग थी कि जल्द से जल्द वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर सेटअप किया जाए। Udaipur बार एसोसिएशन के अध्यक्ष भरत वैष्णव ने बताया कि पहले लंबे समय से बड़गांव पंचायत समिति में एसडीएम कोर्ट की स्थापना हो चुकी है, लेकिन इतना समय बीत जाने के बाद भी वहां आवश्यक इंफ्रास्ट्रक्चर की स्थापना नहीं की गई, इसलिए वहां आने वाले फरियादियों और वकीलों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ता है। बुधवार को बार एसोसिएशन के तत्वावधान में जिला कलेक्टर से बड़गांव पंचायत समिति में उचित प्रकार की सुविधाएं देने के लिए ज्ञापन दिया गया है। इस दौरान दर्जनों अधिवक्ता मौजूद रहे। जिला कलेक्टर ने भी इनकी मांग को जायज मानते हुए जल्द से जल्द उचित फैसला लेने का आश्वासन दिया है।
बड़गांव नव स्थापित बड़गांव एसडीएम कोर्ट के अंदर जिस प्रकार से इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, वहाँ पर प्रॉपर फर्नीचर नहीं है, इवन that वहाँ पर बैठने का कोई पर्याप्त स्थान नहीं है और पर्याप्त स्टाफ भी नहीं है। इससे अधिवक्ताओं के साथ ही साथ आम जनमानस और जो पक्षकारगण है उनको भारी असुविधाओं का सामना करना पड़ रहा है। इससे और इसके अलावा वहाँ के पीठासीन अधिकारी महोदय जो भी है वो वहाँ पर क्या है कि सीरियल वाइज से चलाते हैं। अधिवक्ताओं को के साथ में उनके व्यवहार पर जो एक मानव गरिमा के अनुकूल होना चाहिए वो उसके अनुकूल नहीं है। उससे व्यथित होकर बार एसोसिएशन Udaipur ने एक ज्ञापन माननीय जिला कलेक्टर महोदया को दिया और उनसे निवेदन किया है कि वहां पर एक तो प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाए, फर्नीचर बढ़ाए, पक्षकार और लिटिगेंट्स के पक्षकार लिटिगेंट्स और एडवोकेट्स के बैठने के पर्याप्त सुविधाएं करावे। और इसके अंदर क्या राजस्थान उच्च न्यायालय के द्वारा दिशा निर्देश भी जारी है, उन दिशा निर्देशों की फुलफिल पालना होवे। साथ ही साथ न्यायालय की सुनवाई निर्धारित समय पर की जाए। इसके अतिरिक्त हमने मुख्य रूप से एक मांग और की है जिलाधीश महोदय को, जो कि निरंतर हम करते आ रहे हैं, कि जिस प्रकार से बड़गांव के राजस्व मामलों की सुनवाई पूर्व में जिला कलेक्टर महोदय परिसर के अंदर होती थी, पुनः ऐसे मामलों की सुनवाई हेतु यहाँ पर केबल प्रारंभ किया जाए ताकि पक्षकारगण और एडवोकेट्स हो उनको आने जाने में आवागमन में दिक्कत नहीं हो। और इस संदर्भ में जिलाधीश महोदया ने हमको आश्वस्त किया है कि हमारी जो जायज मांगे हैं वो उनको एग्जामिन करा करके पूरा करने के प्रयास करें।
सड़क सुरक्षा के लिए नए नियमों के लागू होने से पूर्व बुधवार को आरटीओ और ट्रैफिक पुलिस के तत्वावधान में समीक्षा बैठक का आयोजन किया गया। केंद्र सरकार की ओर से लागू किए गए ट्रैफिक रूल को जल्द ही प्रदेश में भी लागू किया जाएगा। इसी के चलते टीआरआई के सभागार में बुधवार को जिला सड़क सुरक्षा प्रकोष्ठ की ओर से समीक्षा बैठक का आयोजन किया गया। इस दौरान सड़क सुरक्षा के बारे में कैसे अवेयरनेस की जाए तथा ज्यादा से ज्यादा लोगों को इसके बारे में कैसे जानकारी दी जाए, इस बारे में चर्चा की गई। आरटीओ मन्नालाल रावत ने बताया कि जिला सड़क सुरक्षा के लिए जो निर्देश राज्य सरकार, जिला कलेक्टर, पुलिस अधीक्षक द्वारा दिए जाते हैं, उन नियमों को लागू करने के लिए यह समिति कार्य करती है।
इसी को लेकर बुधवार को ये बैठक आयोजित की गई। इस बैठक में विभिन्न एनजीओ और विभागों को सड़क सुरक्षा के नए नियमों को लागू करने के लिए बताया गया।
निर्णय होता है। एक बार लिस्ट भी आप भिजवाना कीजिए जारी करके। टीएमसी का जो एजेंडा है वो एजेंडा पूरा चेंज कर लिया गया और बहुत विस्तृत कर दिया गया, जिसमें पहला पार्ट है कॉमन। आज मीटिंग की गई है वो जिला रोड सेफ्टी सेल की है। इसमें राज्य सरकार के आदेश ये हैं कि जिला कलेक्टर महोदय द्वारा, एसपी साहब द्वारा या राज्य सरकार द्वारा सड़क सुरक्षा के बारे में जितने भी निर्देश प्राप्त होते हैं उनको जिले में लागू करने की, उसको करवाने की जिम्मेदारी इस समिति की है, इस सेल की है। तो हम लोग जो सरकार के विभाग हैं उसके साथ साथ में ऑटोमोबाइल डीलर्स हैं, मोटर ड्राइविंग स्कूल्स हैं या फिटनेस सेंटर्स हैं, इस रिलेटेड दूसरे जो एनजीओज हैं उनको बुलाया है और उनके साथ संवाद कर रहे हैं। और जितने पुराने जो निर्णय हुए हैं उनको कैसे लागू किया है, कहाँ कहीं गैप तो नहीं, अगर गैप है तो हम लोग एक टाइम बाउंडेड प्रोग्राम बनाकर उसको लागू करवाएंगे। इसके साथ ही साथ राज्य सरकार ने गांधी सप्ताह के आयोजन के संबंध में भी निर्देश जारी किए हुए हैं और ये सप्ताह 2 अक्टूबर से 9 अक्टूबर तक होना है। तो वो जितने भी बिंदु हैं उसको बारीकी से हम लोग सबके सामने रख रहे हैं कि किसकी भागीदारी कहाँ पर रहेगी और कौन एक्टिविटी कैसे करेगा। तो ये सारा एक तरह से कोऑर्डिनेशन की मीटिंग है और इम्प्लीमेंटेशन को रिव्यू करने की मीटिंग है और कोई कमी रह गई तो उसको लागू करवाएंगे।
Udaipur में महाराणा प्रताप कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय की ओर से आयोजित जैविक कृषि पर प्रशिक्षण शिविर का बुधवार को समापन हुआ। 21 दिन तक चले इस प्रशिक्षण शिविर में 8 राज्यों से विशेषज्ञ शामिल हुए। समापन समारोह के दौरान 21 दिन में चल रहे प्रशिक्षण पर अंतिम मंथन किया गया। 21 दिन तक जैविक कृषि से जुड़े नवीन अनुसंधान को सभी के सामने रखा तो वहीं प्रशिक्षणार्थियों ने भी अपने अपने अनुभव साझा किए। दरअसल जैविक खेती पर इन दिनों ज्यादा जोर दिया जा रहा है, जिससे फसलों की गुणवत्ता तो उत्तम हो ही, साथ ही किसानों की आमदनी भी बढ़ सके। दरअसल अभी तक जैविक खेती पर किए गए कार्य काफी हद तक सफल हुए हैं। ऐसे में अब इस पर नवीन अनुसंधान करते हुए इसे और अधिक बेहतर बनाने के प्रयास जारी हैं।
महाराणा प्रताप कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय Udaipur. आज यहाँ जैविक कृषि का जो 21 दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम चल रहा था, इसमें विभिन्न 8 राज्यों के 25 वैज्ञानिक और 16 संस्थानों के वैज्ञानिक भाग ले रहे हैं। इस 21 दिवसीय प्रशिक्षण प्रोग्राम का मुख्य ध्येय ये था कि जैविक कृषि के जो वैज्ञानिक अनुसंधान है, जिनसे किस प्रकार से जैविक कृषि में उत्पादकता, उसकी आर्थिक स्तर पे तथा किस प्रकार से किसान या व्यवसायी इसमें काम कर रहे हैं, तो राष्ट्र के स्तर पे और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो वैज्ञानिक शोध हुए हैं तथा किस प्रकार से फील्ड में जैविक कृषि काम कर रही है, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि आज विश्व में 181 देशों में जैविक कृषि की जा रही है और भारत में इस स्तर से भारत का स्थान 9वां है, जबकि हमारे यहाँ जैविक कृषि की ज़्यादा परिस्थितियाँ विद्यमान है। तो हम किस प्रकार से जैविक कृषि में, क्योंकि अभी 81 बिलियन डॉलर का व्यापार है, तो हमारे भारतीय किसानों को हम इसकी तरफ जहाँ ये हो सकता है कुछ एरियाज में, क्योंकि राजस्थान में भी इसकी संभावना है। हमारे जो राज्य सरकार है उन्होंने 11 जिलों में जैविक कृषि के जिले घोषित करने के पॉलिसी बनाई हुई है और डूंगरपुर जिला इसमें पहला जैविक कृषि जिला घोषित किया जो जा चुका है राज्य सरकार की तरफ से।
तो इस प्रकार के वैज्ञानिक प्रशिक्षण हमारे इस पूरे भारत में केवल दो ही ऐसे संस्थान हैं जहाँ पे जैविक कृषि में अग्रिम संकाय प्रशिक्षण केंद्र है, एक तो आसाम में, एक अपने राजस्थान। तो राजस्थान की दृष्टि से सारे वैज्ञानिकों को यहाँ आना और उनको जैविक परिस्थितियों के बारे में बताना एक महत्वपूर्ण ये केंद्र है। और महाराणा प्रताप कृषि विश्वविद्यालय जो अपने यहाँ पे मक्का के बारे में अनुसंधान हुआ, कपास के बारे में अनुसंधान हुआ, जैविक कृषि की जो विभिन्न फसल की जो पैकेज है फल और सब्जियों की, इनके बारे में हमने इनको सारी जानकारी दी है कि किस किसान किस प्रकार से ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा वैज्ञानिक ढंग से जैविक कृषि करे, पूरे फार्म के आधार पर जैविक कृषि करे और प्रमाणीकरण कराए और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में अगर माल को बेचता है तो ज़्यादा फायदा ले सकता है।
और बुलेटिन में यहाँ रुकेंगे एक ब्रेक के लिए, आप देखते रहिए Udaipur News.
वैदेही ग्रुप लाए हैं राजस्थान का number 1 housing project Vaidehi premium housing, जहां है green park, club house facility, children play area, community hall जैसी सभी मूलभूत सुख सुविधाएं। जहां है 1 BHK 12 lakh में और 2 BHK 22 lakh में। 90% तक लोन सुविधा उपलब्ध, साथ ही GST पर 80% और स्टैम्प ड्यूटी पर 50% तक की छूट। Contact 9983305577, New Navratan Complex, Udaipur. Visit www.vaidehidevelopers.com.
Udaipur शहर के बीचों बीच एवं घनी आबादी में स्थित मुख्यमंत्री जन आवास योजना गोकुल गोल्ड, आपका घर आपकी पहचान। 1/2 BHK flats, site RK Puram, Gokul village, sector 9, Tetardi. ब्याज में अधिकतम छूट 2,67,000 तक, 90% तक प्रमुख बैंकों से लोन की सुविधा। EWS 1 BHK 11,25,000 में बुकिंग करें मात्र 20,000 में। LIG 2 BHK 18,50,000 में बुकिंग करें मात्र 30,000 में। RERA approved, UIT approved. मुख्यमंत्री जन आवास योजना के अंतर्गत अलॉटमेंट लॉटरी सिस्टम द्वारा किया जाएगा। नजदीकी सुविधाएं सब्जी मंडी, कृषि मंडी व सबसिटी सेंटर से मात्र 3 मिनट की दूरी, सवीना चौराहे से मात्र 3 मिनट की दूरी पर, पेट्रोल पंप बाजार 200 फीट हाईवे के नजदीक। जबरदस्त फायदे, स्टाम्प ड्यूटी, रजिस्ट्रेशन चार्जेस में राज्य सरकार की तरफ से गृह ऋण होने पर सब्सिडी सीधे बैंक के खाते में स्थानांतरित। आवेदन पत्र हेतु संपर्क करें Gulshan properties, 27 Sarvritu Vilas, Udaipur. College 9269200200, 8696944047, 8696944041 और 6378224015। रॉयल मोटर्स कंपनी पिछले 35 वर्षों से आपकी सेवा में। हीरो मोटोकॉर्प का सबसे बड़ा व विस्तृत शोरूम एवं वर्कशॉप, जहां आपकी टू व्हीलर गाड़ी को मिलेंगी विश्व स्तरीय सर्विस एवं जनरल पार्ट्स की सुविधा।
हीरो मोटोकॉर्प के सभी मॉडल सभी रंगों में उपलब्ध। बुकिंग का लाभ उठाएं। Royal Motors company, 57, Panchavati, Udaipur. Phone number 02942426838।
उस दिन तो मैं डर ही गई थी। रात के 1 बजे मैं कहाँ जाऊं? काफी भीड़ भी जमा हो गई थी। भीड़ में से किसी ने मुझे GBH trauma emergency का कार्ड दिया। मैंने वहां फोन किया तो एक कॉल करने से तुरंत एम्बुलेंस आ गई। वहां के डॉक्टर, नर्स और स्टाफ ने ऐसे संभाला कि मुझे कुछ पता ही नहीं चला। उफ पापा, क्या बोलूं। उसके बाद नर्स ने जब मेरे कंधे पर हाथ रखा तो मुझे एक भरोसा मिला। पापा, सिर्फ एक सलाह ने सब कुछ पहले जैसा ठीक कर दिया।
तू तो पागल है।
पापा, आप ही तो हो हमारे सब कुछ। एक्सीडेंट, ट्रोमा या किसी भी इमरजेंसी में भरोसा कर सकते हैं सिर्फ NABH प्रमाणित GBH American hospital पर।
जयपुर के बाद प्रदेश का एकमात्र NABH प्रमाणित hospital GBH American hospital, Kothibagh, Bhatt ji की बाड़ी, Udaipur.
27 वर्षों से आपकी सेवा में Poonam furniture, office, domestic, moulded जैसे सभी प्रकार के स्टील और वुडन फर्नीचर के निर्माता और विक्रेता। Poonam furniture, Supreme, Godrej, Spacewood, Cello और गिकेन फर्नीचर के साथ रिफ्रेश मैट्रेसेस की शानदार श्रृंखला। अपना घर सजाने के लिए कैश की चिंता छोड़ दीजिए। पूनम फर्नीचर और HDFC bank आपके लिए लाए हैं 0% डाउन पेमेंट, 0% ब्याज और बिना किसी प्रोसेसिंग फीस के आसान ऋण योजना। हॉस्पिटल, होटल्स, कॉलेज, कॉर्पोरेट और सभी तरह के गवर्नमेंट एवं नॉन गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में टर्न की प्रोजेक्ट्स के विशेषज्ञ। उदयपुर का एकमात्र 3 मंजिला भव्य फर्नीचर शोरूम। शादी के विभिन्न पैकेज की विशाल श्रृंखला, 21,000 से लेकर 1,51,000 तक पैकेज उपलब्ध। 37,500 में 11 item, double bed box, side table 2, अलमारी, सिंगल डोर, गद्दे, तकिए, बेडशीट, कंबल set, centre table 4x2, dressing table, बाजोट, कुर्सी 4, यानी आपके बजट में आपकी चाहत का फर्नीचर। घर के आंगन से लगे ससुराल का हर कोना, पूनम फर्नीचर के बिना बिटिया ससुराल न जाए। एक बार पधार कर सेवा का मौका अवश्य दें। Poonam furniture, sector 5, Hiran Mangri, main road, Udaipur.
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। लेक सिटी Udaipur में नवरात्रों को लेकर तैयारियां धूमधाम से चल रही है। इसी कड़ी में Udaipur के भोपालपुरा इलाके में स्थित बंग भवन में मां के विविध स्वरूपों की आकर्षक मूर्तियों को बंगाल के कलाकारों द्वारा तैयार किया जा रहा है। यही नहीं, गंगा नदी की काली मिट्टी से तैयार की जा रही अनूठी एवं आकर्षक मूर्तियां पूरी तरीके से इको फ्रेंडली है, जो पर्यावरण संरक्षण का संदेश भी दे रही है। इन मूर्तियों को आने वाले समय में विभिन्न गरबा मंडलों की ओर से अपने अपने पंडालों में स्थापित किया जाएगा। बंग भवन में बनाई जा रही इन मूर्तियों का प्रचलन कोर्ट द्वारा प्लास्टिक बैन के बाद ज्यादा बढ़ा है। अलग अलग मुद्राओं में बनाई जा रही इन मूर्तियों की कीमत करीब 10,000 से लेकर 60,000 रुपए तक है। इको फ्रेंडली होने की वजह से इन मूर्तियों को लेकर लोगों में खासा आकर्षण है।
हमारी जो दुर्गा पूजा है वो 5 तारीख से प्रारंभ होगी और 8 तारीख को खत्म होगा। ये जो मूर्तियाँ बनाई जाती है ये कलकत्ता से कारीगर आते हैं और बिल्कुल इको फ्रेंडली के हिसाब से बनाया जाता है। पहले घास बांधा जाता है, फिर काली मिट्टी लगाई जाती है। जब काली मिट्टी क्रैक हो जाती है उसमें गंगा मिट्टी का लेप किया जाता है और कलकत्ता के वन विभाग से इको फ्रेंडली का कलर लाया जाता है, वो लगाया जाता है। और विसर्जन में हम स्वरूप सागर में प्रतीकात्मक विसर्जन करते हैं, सर उसको मतलब प्रतीकात्मक विसर्जन ही करते हैं
इससे कोई नुकसान तो नहीं है पानी वानी?
ना। इसके अंदर पानी में नहीं डुबोते, प्रतीकात्मक विसर्जन करके रख देते हैं, फिर नगर निगम वाले लेके चले जाते हैं।
हाँ हाँ।
और इसके अंदर कोई नुकसान का चीज़ नहीं, सब इको फ्रेंडली बनाए जा रहे हैं पिछले 40 साल से।
अभी कितनी मूर्तियों का ऑर्डर है आपके पास? किस तरह
यहाँ पर अभी सब मिला के 25 मूर्तियों का ऑर्डर है।
का रेस्पॉन्स है लोगों का? क्रेज किस तरह का इस मूर्ति को लेकर?
ठीक है, हाँ नहीं बहुत क्रेज है। अभी आ भी रहे तो अभी तो उन्होंने जो मूर्तिकार वगैरह ने मना कर दिया, नज़दीक आ गए। इसमें मेहनत पड़ती है, पहले घास बांधना पड़ता है, फिर सूखता है, दूसरी मिट्टी तो परास पीपी वो तो है ही नहीं जो लगा दिया कर दिया, इसीलिए
क्या कॉस्ट आती है इसकी?
अलग अलग है। कोई 10,000 का है, कोई 25,000 का है, कोई 60,000 का है, कोई 80,000 का, यहाँ तक है।
आगामी 29 सितंबर से नवरात्रि महोत्सव शुरू होने जा रहा है। इस महोत्सव को लेकर शहर के देवी मंदिरों में तैयारियां शुरू हो गई है। मंदिरों में साफ सफाई, रंग रोगन और लाइटिंग का काम शुरू होने लग गया है। नवरात्रि स्थापना से लेकर 9 दिनों तक माता जी के दर्शनों के लिए देवी मंदिरों में भक्तों की लंबी कतारें लगेंगी। ऐसे भक्तों को दर्शन करने में किसी की समस्या न हो, इसके लिए भी मंदिर मंडल में और व्यवस्था सुचारू रूप से की जा रही है। शहर के शक्तिपीठों पर 9 ही दिन माताजी के विशेष दर्शन होंगे। इस दौरान माताजी को विशेष श्रृंगार भी किया जाएगा। नीमच माता, अंबा माता, सुखदेवी माता, आवरी माता, करनी माता सहित कई शक्तिपीठों पर शहर और दूर दराज से भक्त मां के दर्शन करने आते हैं।
Udaipur का नाम भले ही देश और दुनिया में अपनी अलग ही पहचान रखता है, कई बार इस शहर को सुंदरता के नाम पर पुरस्कारों से नवाजा भी गया, लेकिन आज भी इस शहर के कई पर्यटन स्थल अनदेखी का शिकार हो रहे हैं। हम बात कर रहे हैं दूध तलाई स्थित माणिक्यलाल वर्मा पार्क के हालात की। यहाँ वर्षों से लगे झूले और फिसल पट्टियां क्षतिग्रस्त हो चुके हैं, साथ ही घास फूस और झाड़ियां फैल गई है। यहाँ आने वाले शहरवासी और पर्यटकों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ता है। छोटे बच्चों को यहाँ झूलों पर जाने से डर लगने लगा है कि कहीं कोई हादसा नहीं हो जाए। नगर निगम को इस पार्क की ओर ध्यान देना चाहिए ताकि यहाँ घूमने आने वाले लोगों में शहर की छवि एक बार फिर से सही बन सके। वल्लभनगर उपखंड क्षेत्र के भटेवर बाईपास चौराहे पर प्रस्तावित 6 लेन निर्माण कार्य के दौरान बाधा बन रहे अतिक्रमण सोमवार को 8 थानों के 100 से ज्यादा पुलिस जवानों के प्रशासनिक अधिकारियों की मौजूदगी में हटवाकर 6 लेन कार्य शुरू करवाया गया। इसके बाद नेशनल हाईवे अथॉरिटी के अधिकारी पुलिस जाब्ते सहित संपूर्ण प्रशासनिक अमला वाना गांव पहुंचा, जहां पर रोड किनारे बने मकानों को ध्वस्त करने की कार्रवाई की गई और घरों में रखा किसानों का सामान, राशन इत्यादि मिट्टी में मिला दिया गया, जिससे लाखों रुपए का नुकसान गरीब किसानों को हो गया। पीड़ित परिवार ने अधिकारियों पर घरों में रखा सामान बाहर निकालने का मौका नहीं देने और सामान हटाने के लिए लीगल नोटिस नहीं देने के आरोप लगाए हैं। अचानक ताबड़तोड़ की गई इस कार्रवाई के दौरान भटेवर बाईपास चौराहा और वाना छावनी बना रहा। अचानक की गई इस ताबड़तोड़ कार्रवाई से गुजरने वाले वाहन चालक और राहगीर भी भारी मात्रा में पुलिस और प्रशासनिक लवाजमे को देखकर एक बार सकते में आ गए, तो दूसरी ओर घरों में रखा सामान भी ग्रामीण बाहर नहीं निकाल पाए। पीड़ित परिवार की माने तो उन्होंने सामान निकालने की गुहार भी की, लेकिन उपस्थित अधिकारियों ने एक न सुनी और कुछ ही पल में सब कुछ ध्वस्त कर दिया, जिसके साथ ही घरों में रखा घरेलू सामान इत्यादि भी मिट्टी में मिल गए। वहीं लोहे के बने पेटे में अलमारी आदि भी कबाड़ में बदल गए। नेशनल हाईवे 76 पर वर्तमान में 6 लेन निर्माण कार्य प्रगति पर है। ग्रामीणों के अनुसार हाईवे अथॉरिटी द्वारा पूर्व में अवाप्त की गई भूमि पर कुछ लोगों ने हाईवे के लोगों की सहमति से अपना घरेलू सामान व राशन रखा हुआ था, जो ताबड़तोड़ की गई कार्रवाई से धूल में मिल गया और किसान परिवार अपनी व्यथा और किस्मत पर रोना रो रहे हैं। उनका कहना था कि यदि हमें 1 घंटे पहले भी सूचना दे देते तो हम हमारा सामान हटा लेते, यहाँ तक कि सामान हटाने लगे तो भी उन्हें खदेड़ दिया गया। पीड़ितों का आरोप था कि उन्हें सामान बाहर निकालने का मौका नहीं दिया गया। कार्रवाई के बाद पीड़ित परिवार मलबे से राशन सामग्री, कपड़े, आवश्यक दस्तावेज, अनाज आदि घरेलू सामान समेटने में जुटे दिखाई दिए। जानकारी के अनुसार नेशनल हाईवे अथॉरिटी के अधिकारियों की लापरवाही से रोड की जमीन का सीमांकन कर सही निशान अंकित नहीं होने से मकान मालिकों एवं भूमि स्वामियों को परेशानी का सामना करना पड़ा। दूसरी तरफ इस पूरे मामले पर मीडिया के सामने कुछ भी बोलने से अधिकारी बचते रहे।
मैं रोड पाड़वा बात आया पहले तो 30 मीटर થઈ રહ્યો, પછી મેં 30 मीटर खाली કરી દીધો, પછી એમ કહ્યો પાડવા વાત આયા તારે માં કઈ પૂછ્યો નહીં, હવે નોટિસ આવ્યો નહીં, કઈ નહીં માને ને રોડ પાડવા વાત આયા, મેં રોકવા વાત આવ્યો, માં રોકવાઈ દીધા ને માં કઈ કીધું હબળે માને નુકસાન કીધું 3 લાખ રૂપિયારો ને માને દડ દડ આવાડી ને સબ કરી દીધો હતી.
ने
गंदी गंदी गालियां दे रहा।
मैं रोकवारी कोशिश की थी, मां धक्का दी नवाड़ी दीदा, गाली गलौज की थी मां लारे और मानो एक भी सामान घर में बाहर नहीं काढ़वा।
रोकવાની कोशिश की आड़ा फरवा कीधा, मां नवा अड्डा टू और नरे पुलिस वाला और लगाया लारे दौड़ी की लेडीज पुलिस ही जी मां लारी ने माने कई सटू सामान नहीं लेवाय तो सब सामान रो माने नुकसान कर दो, पेटा पेटी सब फोड़ी फोड़ी माने टीवी सब वीसी हार सब अलमारिया सब ने कणी चीज रो माने यूं नहीं लेवाय तो क्या सीधा हली डगावो। 15 बोरी गेहूं और 9 बोरी सरसों, 7 बोरी मक्की सब भरी मिलिया पेटा सब माने दोला बेला में ले दीदा कई नहीं राख्यो माने। मां आईने की देता आदमी खाली करा 40 मीटर बना दी
और मां चीज 2 दिन पहले 1 घंटा आधा घंटा सूचना दे देता तो भी मैं मकान खाली कर देता।
और माने नोटिस भी नहीं आयो और मां यूं क्यों भी नहीं है कि खाली करो तू मकान ने बड़ा मानो हबले करीने पाड़ी दो मी बेटे रोड नहीं बनावा दाला धरनो दाल आटे मरनो मारनो कहीं भी वो कराला मीटे।
आधा घंटा पहले सूचना दी देता कि हाँ के हाँ खाली करो तो आधा घंटा में मी कहीं पे भेजता कहीं भी करता।
हाँ आधा घंटा तो छोड़ो 10 मिनट बात कहता गांव में मनक लईने मैं सब खाली कराईने मानो व्यवस्थित मानो सामान मिल देता बना अचानक आईने वो किदो हमलो माते सब।
प्रशासन का आमजन पर कोहराम, बिना किसी लीगल नोटिस के दिए हुए, बिना मेरी सहमति से और बिना मेरी मौजूदगी में मेरा मकान गिराया, जिसमें उन्होंने किसी प्रकार से कोई किसी प्रकार की वेदना व्यक्त नहीं करते हुए सीधा पोकलेन लगाकर मेरा मकान गिरा दिया, जिसमें मेरे बड़े भाई साहब ने उनको रोकने के लिए कहा कि मेरा छोटा भाई आ रहा है, तब तक आप इंतजार कीजिए, तो उसने अभद्र भाषा का प्रयोग करते हुए उनको सीधा भगा दिया वहां से और बिना ही किसी कहे उन्होंने लीगल नोटिस दिए, मेरा मकान गिरा दिया, जिसमें कम से कम 25 बोरी मेरे गेहूं, 8 बोरी सरसों, 5 बोरी मेरी मक्की, 2 टेलीविजन और 3 पेटे और एक पेटे में जिसमें मेरे बिस्तर भरे हुए थे सभी, वो प्लस मेरे बर्तन, इमरजेंसी कागजात सभी वहीं रखे हुए थे। इनकी गैर मौजूदगी में टाटा के अधिकारियों ने मेरे को ये कहा था कि हमारे को 30 मीटर की जमीन चाहिए, आप 30 मीटर हमारा खाली कर दो, उसके बाद आपका रहने दो, तो हमारे को चाहिए 10 मीटर, हम बाद में उसको ऑफ करेंगे। इसके आधार पे मैंने इसके मेरे को मकान किराए नहीं मिलने की वजह से मैंने मेरा सामान वहाँ पर शिफ्ट कर रखा था। इन्होंने किसी प्रकार का मेरे को नोटिस नहीं दिया, नहीं गांव के अंदर किसी प्रकार की इसने सूचना दी मेरे को। गांव में ये बोलने, गांव में मैंने नोटिस दिया, लेकिन मेरे मकान के लिए इन्होंने मेरे को किसी प्रकार की कोई सूचना प्राप्त नहीं हुई और मैं उसमें मौके पर मौजूद नहीं था और उन्होंने मेरा मकान गिरा दिया। और रात भर मैं उसके पूरे रात भर उसके मकान के बाहर बैठकर निगरानी करता रहा और महिलाओं को व्यवस्थित और उन्होंने सब अभद्र का भाषा का प्रयोग भगा दिया हमारे को लाठीचार्ज करके। प्रशासन के खिलाफ कार्रवाई की जाए। इसमें NHAI अधिकारियों को भी इनकी भी गलती यही रही है कि इन्होंने किसी प्रकार का नोटिस हमारे लीगल जारी नहीं किया कि हम आपका मकान कभी भी गिरा देंगे, हमारी जिम्मेदारी नहीं होगी। इस प्रकार से अगर ये देते तो हम हमारे मकान की व्यवस्था नहीं करते, कुछ भी करते, दूसरे का लगाते, सामान नहीं लगाते, वो हमारी जिम्मेदारी रहती, हमें इस प्रशासन पर कोई अधिकार नहीं होता। लेकिन इन्होंने बिना किसी जानकारी के अचानक आके दावा बोल दिया, तो हम क्या करेंगे, आम जन पे क्या कर सकती है इसमें।
कार्य प्रगति पर है और इसको लेकर के जो इसमें बाधाएं हो रही थी उनको हटाने का कार्य नेशनल हाईवे 76 के अधिकारियों के द्वारा किया गया, जिसमें भटेवर चौराहे पर जो बाधक थे उनको हटाया। इसके बाद कार्रवाई करते हुए सीधे वाना पहुंचे, जहां पर भारी पुलिस बल जाब्ता के साथ ही प्रशासनिक अमला भी मौजूद था। यहां पर ग्रामीणों की माने तो हाईवे वालों के सहमति से इनके घरों में जो सामान रखा हुआ था उनको हटाने का मौका इनको नहीं दिया गया और ना ही इनको कोई लीगल नोटिस दिया गया।
उन्होंने आरोप लगाए हैं कि अधिकारियों को इन्होंने सामान हटाने की गुहार भी की, लेकिन उन्होंने एक भी नहीं सुनी और इन कार्रवाई जारी रखी, जिसकी बदौलत इनका घरों में रखा हुआ राशन, कपड़े या जो भी घरेलू सामान था सब नष्ट हो गया। और आज देख रहे हैं कि ये ग्रामीण जो सामान नष्ट हुआ उनको इकट्ठा करने में लगे हुए हैं और इनकी पीड़ा जो इनके चेहरों पर साफ झलक रही है।
और अब बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। संभाग के प्रतापगढ़ जिले में पिछले 6 दिनों से लापता फाइनेंस कंपनी के कर्मचारी की हत्या कर शव को एक खेत में गाड़ दिया गया, जहां बाद में मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को खेत की खुदाई कर बाहर निकलवाया। इस मामले में पुलिस ने एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। युवक की हत्या की सूचना पर पहुंचे परिजनों ने मौके पर हंगामा करते हुए शव का पोस्टमार्टम कराने से इनकार कर दिया। बाद में पुलिस की समझाइश पर पोस्टमार्टम कराने के लिए तैयार हुए। थानाधिकारी गोपाल चंदेल ने बताया कि फाइनेंस कंपनी में कलेक्शन का कार्य करने वाला रोहित ठाकुर पिछले 6 दिनों से लापता था। मध्य प्रदेश के सीहोर जिले का रहने वाला ये फाइनेंस कर्मी पैसों के कलेक्शन के लिए प्रतापगढ़ आया था। इसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट कोतवाली थाने में भी दर्ज करवाई गई, जिस पर पुलिस को इसकी आखिरी लोकेशन कच्ची बस्ती बगवास में मिली थी। इस मामले में पुलिस ने मृतक की बाइक बरामद कर एक व्यक्ति को हिरासत में लेकर कड़ाई से पूछताछ की। पुलिस की पूछताछ में आरोपी अरुण सिंह ने अपनी पत्नी और एक अन्य साथी की सहायता से फाइनेंस कर्मी की हत्या की बात कबूल कर ली। इस मामले में फाइनेंस कर्मचारी के मैनेजर की ओर से हत्या का मुकदमा दर्ज करवाया गया है। पुलिस की पूछताछ में आरोपी अरुण सिंह ने बताया कि हत्या के बाद शव को मकान के पीछे खेत में गाड़ दिया गया। इस पर पुलिस ने खेत की खुदाई कर शव को बाहर निकलवाया। इस मामले में परिजनों ने जांच में शिथिलता बरतने का आरोप लगाते हुए हंगामा किया। इस दौरान पुलिस हिरासत में मौके पर मौजूद आरोपी अरुण सिंह के ऊपर भी परिजनों ने हमला किया, लेकिन पुलिस ने बीच बचाव कर मामले को शांत किया।
प्रार्थी मुकेश ठाकुर ने एक MPR यहाँ थाने पर दर्ज कराई, जिसमें उसने लिखाया कि एक सोसाइटी है उनके क्रेडिट केयर लिमिटेड करके है, उस सोसाइटी में काम करने वाला रोहित ठाकुर, उम्र उसकी 21 वर्ष है, वो 17 तारीख से ही 12:30 बजे के बाद से मिसिंग है और उसका कोई पता नहीं चल रहा है। इस बारे में MPR दर्ज करने के बाद में हमने इसकी जांच, हमारे प्राथमिक जांच जो है वो हेड कांस्टेबल राजपाल सिंह को दी थी। राजपाल सिंह ने इसके जांच के दौरान में उसकी कॉल डिटेल्स वगैरह हमारे निर्देशन में निकलवाई है और पूरी जो उसकी लास्ट लोकेशन कच्ची बस्ती में आई थी, कच्ची बस्ती के अंदर भी डोर टू डोर उसका सर्वे किया, लेकिन उसका कोई पता नहीं चल पाया। इसी दौरान हमारी जो मुखबिर की टीम है उसको एक मैसेज मिला कि रोहित के पास जो एक मोटरसाइकिल थी वो मुंगाना के पास में गठेला गांव है, वहां पे एक लक्ष्मण सिंह जी के घर पे पड़ी हुई है। जिस पर हमने एक टीम को राजपाल सिंह के नेतृत्व में ही वहां भेजा और वहां पता किया तो वो मोटरसाइकिल लक्ष्मण सिंह के वहां पे पड़ी थी और रोहित ठाकुर की मोटरसाइकिल थी वो। इस पर रोहित वहां पे पूछताछ की गई तो वो मोटरसाइकिल अरुण सिंह करके जो कच्ची बस्ती में रहने वाला है, उस अरुण सिंह ने वो मोटरसाइकिल वहां पे लक्ष्मण सिंह के वहां पे रखी थी, जिस पर अरुण सिंह को हमने यहाँ उठाया और उसको डिटेन करके और पूछताछ की। पूछताछ पर उसने ये स्वीकार किया कि साहब रोहित का मैंने मर्डर किया है, मेरे दो साथी और है, मेरा भाई और उसकी भाभी पत्नी, अरुण सिंह की पत्नी है, उसने और उसके भाई ने मिलकर तीनों ने उसका मर्डर किया। और मर्डर करने के बाद में उसकी लाश को घर के पीछे ही स्थित खेत के अंदर खड्डा खोद के और उसके अंदर गाड़ दिया, जिसे आज उसकी निशादेही से, अरुण सिंह की निशादेही से लाश बरामद कर ली हमने और उसका पोस्टमार्टम करवा के और वारिसानों को सुपुर्द कर दिया है। और इसके ऊपर अरुण सिंह को गिरफ्तार किया जा चुका है। शेष अभियुक्तों को भी शीघ्र गिरफ्तार कर अग्रिम कार्रवाई की जाएगी।
सर, हत्या का क्या कारण सामने आया हत्या करने का?
अरुण सिंह के पास में कुछ इसके रोहित ठाकुर के पास में 49,000 रुपये का बैलेंस था और वो इसको पता था अरुण सिंह वगैरह को, क्योंकि ये जो एक सोसाइटी बना रखी है, 300 रुपये 500 रुपये सबसे इकट्ठे करते हैं, पर मंथ इकट्ठे करते हैं और इसको आगे कंपनी में जमा कराते हैं। तो इस तरह की एक सोसाइटी थी। तो अरुण सिंह काफ़ी तंगी में है ये और उसके पास पैसों की सख्त ज़रूरत थी उसको, और उसको ये पता था कि ये मेरे पास रोहित को अगर मैं यहाँ झांसे से बुला के और इसको मार दूंगा तो इसके पास में बड़ी रकम मिलेगी मुझे, लेकिन उन 50,000 रुपये के लमसम पैसा था उसके पास में, वो उन 50,000 रुपये के खातिर इसने जो उसका मर्डर।
संभाग के प्रतापगढ़ में सहकारिता सेवक उदयलाल अंजना ने 3 दिवसीय विकलांग उपकरण वितरण शिविर का शुभारंभ किया। इस अवसर पर प्रदेश सेवक ने दिव्यांगों को ट्राईसाइकिल एवं अन्य उपकरण भेंट किए। जिले की छोटी सादड़ी में भगवान महावीर विकलांग सहायता समिति जयपुर शाखा अजमेर के सहयोग से वरिष्ठ नागरिक मंच के तत्वावधान में विकलांग उपकरण वितरण शिविर का आयोजन किया जा रहा है। नगर के भामाशाह दाऊदी भाई बोहरा, मुस्तफा भाई बोहरा के सहयोग से आयोजित इस शिविर में दिव्यांगों को ट्राईसाइकिल, व्हीलचेयर, बैसाखी, शू बेल्ट, कान की मशीन, बुजुर्ग छड़ी, ब्लाइंड स्टिक, कृत्रिम पैर, कैलिपर्स, कृत्रिम हाथ आदि निःशुल्क वितरण किए जा रहे हैं।
निसंदेह इस प्रकार के काम में आकर के मुझे अत्यधिक प्रसन्नता होती है।
जिन लाभार्थियों को यहाँ बुलाया है, मैंने तो औपचारिकता के लिए 4-5 के साथ फोटो खींचा है, लेकिन जो भी आए हुए उनको सभी समिति और या आयोजक साथी एक एक को रजिस्ट्रेशन भी करेंगे और उनको देंगे भी सही। भगवान ने जितनी मेहरबानी हम सब पर की है, वैसी मेहरबानी इन 600 आदमियों पर भगवान की नहीं रही। लेकिन फिर भी भगवान तो नहीं, लेकिन सेवा के क्षेत्र में काम करने वाली ऐसी संस्थाएं जो पूरे हिंदुस्तान में काम करती है, जिसमें भगवान महावीर ट्रस्ट भी अपना प्रमुख स्थान रखता है, उन्होंने इस दूरस्थ ब्लॉक को, ट्राइबल बेल्ट को चुन करके निसंदेह सराहनीय कार्य किया है।
और चलते चलते एक नजर अब तक की हेडलाइंस पर। पंडित दीनदयाल को याद करने के लिए पहली बार सैकड़ों कार्यकर्ता पहुंचे प्रतिमा स्थल। पिछली जयंती पर 20 लोग नहीं थे मौजूद। निगम चुनाव आते ही याद आ गए स्वर्गीय उपाध्याय। भरतपुर में बदमाशों और Udaipur पुलिस में हुई मुठभेड़। दो स्थानों पर हुई आमने सामने फायरिंग। दो बदमाश हुए फरार, एक को दबोचने में सफल हुए हनुमंत सिंह। गुस्साए परिजनों ने पुलिस कस्टडी में हत्यारे पर हमला करने की की कोशिश। प्रतापगढ़ के एक खेत में मिला था शव। और एक नर्स के भरोसे महीनों से चल रही प्राथमिक चिकित्सा इकाई। दर्जनों ग्रामीण रोजाना आते हैं और मायूस होकर जाते हैं। Udaipur News के इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। शहर की तमाम हलचल से आपको आगे भी रूबरू करवाते रहेंगे। फिलहाल इजाजत दीजिए कृतिका चौबीसा को और खबरों के लिए देखते रहिए Udaipur News. नमस्कार।